निधि तरई की कोई जौ विरंची शंकर समोई। शंकर शब्द का मतलब हम जानना चाहते हैं सीताराम जी।
शंकर जी के बहुत अर्थ हैं। शंकर शब्द का किस प्रकार का अर्थ जानना? शंकर मतलब भोलेनाथ को यहाँ संबोधन है,
वह तो तालब स से है, लेकिन ये शंकर कौन सा से है?
वहां शिव जी से संबोधन हो रहा। गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं, गुरु बिन भवनिधि तरय न कोई, जो विरंची, विरंची मीन्स ब्रह्मा, ब्रह्मा जो विरंची शंकर, शंकर और ब्रह्मा के समान ही कोई क्यों ना हो, बिना गुरु के उसका कल्याण नहीं है।
ब्रह्मा जी।
ऐसा ये चौपाई का अर्थ है।
जी, लेकिन मैं सुना हूँ ये दंत स से होता है, दंत स के ऊपर बिंदु। तो यह शंकर शब्द का मतलब
हाँ हाँ,
ये दोनों नेत्रों को जो है यहाँ शंकर कर माने किरण, एक हाथ हो, एक एक हाथ होता है, एक हाथ होता है, दूसरा किरण होता है कर्म।
अब कर मतलब की लो, अपने से कुछ भी ना बोलो। बेटा सुनो भैया जी, ऐसा है कि शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, पर कौन सा शब्द किसके साथ बोलना चाहिए ये भी एक भाषा है, ये भी पढ़ाया जाता है, ठीक है।
जी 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 जी
सन मतलब सूर्य भी होता है, सन मतलब पुत्र भी होता है, पर किस सेंटेंस में सन का अर्थ सूर्य होगा और किस सेंटेंस में सन का मतलब पुत्र होगा, ये अलग अलग बातें हो गई, ठीक है।
जी जी हाँ। तो स्पेलिंग अलग अलग, एक एक स्पेलिंग तो अलग है सन में, ये बेटा और सूरज का जो
पर उच्चारण तो एक है ना, फिर उच्चारण तो एक है, स्पेलिंग से तो ऐसे तो यहाँ पर जो अर्थ हैं वो तो विष्णु के अनेक अर्थ हैं, शिव जी के शंकर के अनेक अर्थ हैं।
जी हाँ उच्चारण है। जी जी हाँ।
शंकर मतलब अनेक अर्थों में लिया जाता है।
तो जैसा मैं सुना हूँ इसलिए ये दोनों किरण को एक करना ही इसे शंकर कहा गया।
हाँ ठीक है, फिर तो पूरे शरीर को ही शंकर मान लीजिए आप, ठीक है।
जी जी हाँ।
मानने के लिए कोई बुराई नहीं है, पर यहाँ जिस बात के लिए प्रयोग है कि जो विरंची शंकर सम होई, मतलब शंकर और ब्रह्मा जी के समान भी कोई, इनसे बड़ा फिर कोई नहीं है ना।
अच्छा जी
इसलिए यहाँ पर इन दोनों का नाम दिया गया, क्योंकि इस ब्रह्मांड में इन दोनों से श्रेष्ठ केवल भगवान नारायण ही है। तो फिर नारायण के लिए तो कहा ही जा रहा है कि गुरु परंपरा तो वहीं पहुंचाएगी, तो यहाँ सबसे बड़ा फिर कौन?
जी हाँ
ब्रह्मा और शिव जी बचे, तो इनको गोस्वामी जी ने कह दिया, ठीक है।
जी हाँ। अब दूसरी बात यह है कि धर्म भक्ति जो है ये बाहरी विषय नहीं है।
क्या?
ये, ये धर्म भक्ति जो है ये बाह्य रूप विषय नहीं है, ये अंतर रूप विषय है।
हाँ,
इस पर कबीरदास जी की वाणी भोजपुरी भाषा में लिखा है कि भेष बदलले कुछ ना होला हृदय बदल भाई, आ बुढ़ी जाइब तू कौनो रंग में जाइब तू चिन्हाई, अमन रंगाओ राम रंग में नाही बदल तू भेष, तू पुजाइब कतहू जाइब का घर का परदेश।
बहुत सुंदर, कबीर जी की वाणी तो बहुत सुंदर है।
जी इसका भावार्थ बाह्य रूप वेशभूषा बदलने की कोई आवश्यकता नहीं है, मन दिन भवन को बदलने की आवश्यकता है। और मन को राम रंग में रंगा लो तो तुम भी पूजा जाएगा, चाहे तुम घर में रहो या परदेश में रहो, इससे क्या फर्क पड़ने की बात।
बिल्कुल बिल्कुल सही है, सही है।
जी
कबीर जी की बातें बड़ी गहन है, बड़ी गूढ़ है और अच्छा कह रहे हैं, ठीक है, खुश रहिए।
सीताराम।
और किसी का कोई सवाल इनका?